दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1990 की 25 सबसे बड़ी फिल्मों के बारे में, यानी कि साल 1990 की टॉप 25 फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे। पहले नंबर पर कौन सी फिल्म थी, 25वें नंबर पर कौन सी फिल्म थी और सभी फिल्मों के Box Office Collection के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, तो सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बस आप सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। सबसे पहले बात करेंगे कि साल 1990 में 25वें नंबर पर कौन सी फिल्म थी। फिल्म का नाम था गुनाहों का देवता। मिथुन चक्रवर्ती, संगीता बिजलानी और आदित्य पंचोली इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था कंवल शर्मा ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 2 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 4 करोड़ रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। 24वें नंबर पर थी जमाई राजा। अनिल कपूर, माधुरी दीक्षित और हेमा मालिनी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था ए के रेड्डी ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 1 करोड़ 90 लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 4 करोड़ 25 लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। तेईसवें नंबर पर थी क्रोध। सन्नी देओल, संजय दत्त और सोनम इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था शशिलाल नायर ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 2 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। 22वें नंबर पर थी मुकद्दर का बादशाह। विनोद खन्ना, शबाना आजमी और अनुपम खेर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रामा राव ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 2 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 35 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। 21वें नंबर पर थी जहरीले। जितेंद्र, संजय दत्त और भानुप्रिया इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था जतिन गोयल ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 2 करोड़ 10 लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन चार करोड़ चार, चार करोड़ चालीस लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। 20वें नंबर पर थी दूध का कर्ज। जैकी श्रॉफ, नीलम, अरुणा ईरानी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था अशोक गायकवाड़ ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ पैंसठ लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन पाँच करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। उन्नीसवें नंबर पर थी महासंग्राम। गोविंदा, विनोद खन्ना और माधुरी दीक्षित इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मुकुल आनंद ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े पाँच करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अबव एवरेज साबित हुई थी। अठारहवें नंबर पर थी सैलाब। आदित्य पंचोली और माधुरी दीक्षित इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था दीपक बलराज ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पंद्रह लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन पाँच करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। सत्रहवें नंबर पर थी शिवा। नागार्जुना, परेश रावल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राम गोपाल वर्मा ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन छह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। सोलहवें नंबर पर थी आशिकी। राहुल रॉय और अनु अग्रवाल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था महेश भट्ट ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन छह करोड़ बीस लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। पंद्रहवें नंबर पर थी नाकाबंदी। धर्मेंद्र, श्रीदेवी और चक्की पांडे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था शिबू मित्रा ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने साढ़े तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े छह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। चौदहवें नंबर पर थी स्वर्ग। गोविंदा, जूही चावला, माधवी और राजेश खन्ना इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए था और पूरे वर्ल्ड में इस फिल्म ने तकरीबन सात करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तेरहवें नंबर पर थी वीरू दादा। धर्मेंद्र, आदित्य पंचोली और अमृता सिंह इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के आर रेड्डी ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ अस्सी लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सात करोड़ पंद्रह लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी।
बारहवें नंबर पर थी प्रतिबंध। चिरंजीवी और जूही चावला इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रवि राजा ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पैंसठ लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। ग्यारहवें नंबर पर थी घर हो तो ऐसा। अनिल कपूर, मीनाक्षी और कादर खान इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था काल पटारू ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ नब्बे लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। दसवें नंबर पर थी जीवन एक संघर्ष। अनिल कपूर, माधुरी दीक्षित और राखी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राहुल रावल ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए था और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज हुई थी। नौवें नंबर पर थी पुलिस पब्लिक। राजकुमार, नसीरुद्दीन शाह और पूनम ढिल्लो इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था इस्माइल श्रॉफ ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। आठवें नंबर पर थी बाप नंबरी और बेटा दस नंबरी। जैकी श्रॉफ, कादर खान और शक्ति कपूर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था अजीज सेजावल ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। सातवें नंबर पर थी बागी। सलमान खान, नगमा और किरण कुमार इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था दीपक शिवदसानी ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। छठवें नंबर पर थी थानेदार। संजय दत्त, जया प्रदा और जितेंद्र इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राज एन सिप्पी ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। पांचवें नंबर पर थी किशन कन्हैया। अनिल कपूर, माधुरी दीक्षित और अमरीश पुरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राकेश रोशन ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। चौथे नंबर पर थी अग्निपथ। मिथुन चक्रवर्ती, अमिताभ बच्चन और डैनी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मुकुल आनंद ने। बजट इस फिल्म का नहीं पता चल पाया, लेकिन हाई बजट फिल्म थी ये। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। तीसरे नंबर पर थी आज का अर्जुन। अमिताभ बच्चन, जया प्रदा और अमरीश पुरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था केसी बोकाडिया ने।
बजट इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सात करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। दूसरे नंबर पर थी घायल। सनी देओल, मीनाक्षी और राज बब्बर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजकुमार संतोषी ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने साढ़े नौ करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। और पहले नंबर पर थी साल 1990 में आमिर खान की दिल। आमिर खान, माधुरी दीक्षित और अनुपम खेर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था इंद्र कुमार ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दस करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। तो दोस्तों ये 25 फिल्में थी साल 1990 में आई टॉप 25 में रहने वाली। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी कल साल उन्नीस सौ इक्यानवे का वीडियो आने वाला है, तो ये वीडियो बनाना चाहिए या नहीं, कमेंट में येस और नो जरूर लिखिएगा। Thank you.